हेलो दोस्तों, आपके अपने चैनल Gadgets Munch पर आपका स्वागत है। और दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा पावर पैक्ड वीडियो होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम एक साथ चार चार प्रोसेसर को कंपेयर करने वाले हैं। मीडियाटेक की Dimensity 800 सीरीज के अंदर आपको चार प्रोसेसर देखने को मिलते हैं, MediaTek Dimensity 800, 800U, 810 और 820। और यहाँ पर दोस्तों ये चारों प्रोसेसर मिलकर के काफ़ी कंफ्यूजन पैदा करते हैं कि इस सीरीज के अंदर कौन सा प्रोसेसर सबसे बेस्ट है और आपको कौन सा प्रोसेसर लेना चाहिए। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर कर दूंगा कि कौन सा प्रोसेसर किस पर्पस के लिए सबसे ज्यादा बेटर रहेगा। तो वीडियो काफी अमेजिंग होने वाला है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही शानदार वीडियोस देखने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों शुरुआत करते हैं यहाँ पर लॉन्च डेट से। Dimensity 800 लॉन्च हुआ था दिसंबर 2019 को, यानी कि ये सबसे पुराना प्रोसेसर है, सबसे पहले लॉन्च हुआ था। उसके बाद में यहाँ पर लॉन्च हुआ है Dimensity 820 मई 2020 को। इसके बाद Dimensity 800u दिसंबर 2020 में, और उसके बाद में सबसे लेटेस्ट प्रोसेसर है Dimensity 810 अगस्त 2021 में। तो यहाँ पर लॉन्च डेट के हिसाब से Dimensity 810 एक सबसे लेटेस्ट प्रोसेसर है। आगे बढ़ते हुए बात करें दोस्तों यहाँ पर फैब्रिकेशन टेक्नोलॉजी के बारे में, तो MediaTek Dimensity 810 बना हुआ है 6 नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी पर, बाकी तीनों प्रोसेसर बने हुए हैं 7 नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी पर। तो यहाँ पर दोस्तों फैब्रिकेशन टेक्नोलॉजी के हिसाब से Dimensity 810 सबसे बेस्ट प्रोसेसर है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आपको हीटिंग इशू कम देखने को मिलेंगे और एफिशिएंसी अच्छी देखने को मिलेगी। आगे बढ़ते हुए बात करते हैं सीपीयू कोर्स और क्लॉक स्पीड के बारे में। तो यहाँ पर चारों प्रोसेसर ऑक्टा कोर हैं और 64 बीट के आर्किटेक्चर पर आते हैं। और यहाँ पर इनके सीपीयू को देख करके हमें पता चल जाएगा कि कौन सा प्रोसेसर बेस्ट है। सबसे पहले बात करें हम Dimensity 800 के सीपीयू की, तो यहाँ पर 8 में से 4 कोर आपको मिलती है कोर्टेक्स A76 वाली और इनकी क्लॉक स्पीड है 2 गीगाहर्ट्ज़ तक। और बाकी की 4 कोर मिलती है कोर्टेक्स A55 वाली और इनकी क्लॉक स्पीड भी है 2 गीगाहर्ट्ज़ तक। 800U के अंदर हम बात करें तो यहाँ पर आपको 8 में से 2 कोर मिलती है कोर्टेक्स A76 वाली और पीक क्लॉक स्पीड जाती है 2.4 गीगाहर्ट्ज़ तक। और बाकी की बची हुई 6 कोर हैं कोर्टेक्स A55 वाली और इनकी क्लॉक स्पीड जाती है 2 गीगाहर्ट्ज़ तक। और यहाँ पर आपको Dimensity 800U और 810 का सीपीयू सेम देखने को मिलता है। यहाँ पर भी आपको 2.4 गीगाहर्ट्ज़ तक की क्लॉक स्पीड मिलती है। अब बात करें Dimensity 820 की, तो यहाँ पर 8 में से 4 कोर मिलती है आर्म कोर्टेक्स A76 वाली और इनकी क्लॉक स्पीड जाती है 2.6 गीगाहर्ट्ज़ तक। तो यहाँ पर दोस्तों आपको क्लॉक स्पीड सबसे ज़्यादा देखने को मिल रही है और यहाँ पर आपको 4 कोर गोल्ड कोर मिल रही है कोर्टेक्स A76 वाली। तो यहाँ पर इन चारों में से ये प्रोसेसर सबसे ज़्यादा पावरफुल हो जाता है। और यहाँ पर बाकी की 4 कोर आपको सेम देखने को मिलती हैं कोर्टेक्स A55 वाली, जिनकी क्लॉक स्पीड है 2 गीगाहर्ट्ज़ तक।
तो 820 यहाँ पर सबसे ज़्यादा पावरफुल प्रोसेसर रहेगा। इसके बाद में नंबर आता है Dimensity 800 का, क्योंकि यहाँ पर भी आपको चार कोर आर्म कोर्टेक्स A76 वाली मिलती है, यानी कि गोल्ड कोर मिलती है, और क्लॉक स्पीड यहाँ पर थोड़ी सी कम है, लेकिन पावरफुल कोर्स यहाँ पर ज़्यादा है, इसलिए दूसरे नंबर पर इस प्रोसेसर की परफॉर्मेंस रहने वाली है। और बाकी 800U और 810 की परफॉर्मेंस आपको सिमिलर सी देखने को मिलने वाली है। जीपीयू की हम बात करें तो यहाँ पर आपको चारों में ही आर्म माली G57 GPU देखने को मिलता है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर जीपीयू के अंदर सबसे ज्यादा कोर्स देखने को मिलती है Dimensity 820 के अंदर, यहाँ पर पांच कोर वाला जीपीयू मिलता है। उसके बाद में आता है Dimensity 800 चार कोर वाले जीपीयू के साथ में, उसके बाद आता है 800U MC3 GPU और इसके बाद आता है Dimensity 810 MC2 यानी कि डुअल कोर जीपीयू के साथ में। तो यहाँ पर जीपीयू की परफॉर्मेंस अगेन Dimensity 800 की सबसे बेस्ट रहने वाली है। उसके बाद आता है Dimensity 800, उसके बाद आता है Dimensity 800U और चौथे नंबर पर आता है Dimensity 810। यानी कि दोस्तों आपको गेमिंग स्मार्टफोन लेना है तो सबसे अच्छी परफॉर्मेंस मिलेगी Dimensity 820 के अंदर। आगे बढ़ते हुए बात करें दोस्तों यहाँ पर नेटवर्क मॉडेम के बारे में, तो चारों ही प्रोसेसर यहाँ पर 5G processor हैं और यहाँ पर आपको 800 और 800U के अंदर डाउनलोड स्पीड मिलती है 1.2 Gbps तक की 5G network पर। 810 के अंदर आपको डाउनलोड स्पीड मिलती है 3.77 Gbps तक की 5G network पर और 820 के अंदर आपको डाउनलोड स्पीड मिलती है 2.3 Gbps तक की 5G network पर। तो यहाँ पर दोस्तों डाउनलोड और अपलोड स्पीड के मामले में Dimensity 810 सबसे बेटर प्रोसेसर है। उसके बाद दूसरे नंबर पर आता है 820 और उसके बाद में 800 और 800U तीसरे नंबर पर आते हैं। रैम सपोर्ट की बात करें तो चारों में ही LPDDR4X RAM का सपोर्ट देखने को मिलता है। चारों में ही फ्रीक्वेंसी 2133 मेगाहर्ट्ज़ की रखी गई है और यहाँ पर केवल 800U के अंदर 12 GB तक की रैम दी जा सकती है और बाकी तीनों प्रोसेसर 16 GB तक की रैम को सपोर्ट करते हैं। तो यहाँ पर रैम के मामले में हम चारों को सेम मान सकते हैं। स्टोरेज सपोर्ट की हम बात करें तो चारों में ही आपको UFS 2.2 स्टोरेज का सपोर्ट देखने को मिलता है। तो, तो इस मामलों में चारों प्रोसेसर बिल्कुल सेम है। डिस्प्ले सपोर्ट की हम बात करें तो चारों ही प्रोसेसर में फुल HD प्लस डिस्प्ले तक का सपोर्ट देखने को मिलता है और चारों ही प्रोसेसर के साथ में आपको मैक्सिमम 120 हर्ट्ज तक का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाएगा। तो इस मामले में भी चारों प्रोसेसर में कोई भी डिफरेंस नहीं है। कैमरा सपोर्ट की हम बात करें तो 800 और 820 में आपको सिंगल कैमरा का सपोर्ट देखने को मिलता है 80 मेगापिक्सल तक और ड्यूअल कैमरा का सपोर्ट देखने को मिलता है 32 प्लस 16 मेगापिक्सल तक। और 800U और 810 के अंदर हम बात करें तो यहाँ पर आपको सिंगल कैमरा का सपोर्ट देखने को मिलता है 64 मेगापिक्सल तक और ड्यूअल कैमरा का सपोर्ट 800U में 20 प्लस 16 मेगापिक्सल का है और 810 में 16 प्लस 16 मेगापिक्सल का है।
और चारों में ही आप फोर के वीडियो को रिकॉर्ड कर पाएंगे 30 फ्रेम पर सेकंड पर। अब दोस्तों यहाँ पर अगर हम बड़े कैमरा सेंसर की बात करें तो सबसे बड़े कैमरा सेंसर आपको 800 और 820 में देखने को मिलते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर सेंसर सपोर्ट से मेरे हिसाब से कोई खास फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि आपको पिक्सल बाइंडिंग टेक्निक वाले सेंसर देखने को मिलते हैं और यहाँ पर ये चारों ही प्रोसेसर आसानी से 108 मेगापिक्सल तक के कैमरा सेंसर को सपोर्ट कर जाएंगे, आसानी से इनके साथ में दिए जा सकते हैं। तो यहाँ पर इस मामले में कोई भी डिफरेंस मुझे देखने को नहीं मिलता। अब बात करते हैं यहाँ पर एंतुतु स्कोर और geekbench स्कोर की। यहाँ पर आपको क्लियर हो जाएगा कि कौन सा प्रोसेसर बेटर है। Dimensity 800 का एंतुतु स्कोर निकल करके आया है 3,41,000 के अराउंड। Dimensity 800U का स्कोर निकल करके आया है 3,18,000 के अराउंड। और Dimensity 810 अभी लेटेस्ट लॉन्च हुआ प्रोसेसर है तो इसका स्कोर्स अवेलेबल नहीं है। और Dimensity 820 की बात करें तो यहाँ पर स्कोर सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है 3,98,000 के अराउंड। तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं कि 820 के अंदर सबसे ज़्यादा स्कोर आपको मिला है, दूसरे नंबर पर मिला है Dimensity 800 के अंदर और तीसरे नंबर पर 800U है। और यहाँ पर Dimensity 810 का स्कोर मेरे हिसाब से Dimensity 800U से थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा, लेकिन 800 से कम रहने वाला है। geekbench स्कोर की हम बात करें तो Dimensity 800 के अंदर आपको geekbench स्कोर देखने को मिलता है सिंगल कोर का 512 और मल्टी कोर का 1999 और 800U का स्कोर देखने को मिलता है सिंगल कोर के अंदर 576 और मल्टी कोर का देखने को मिलता है 1756। और यहाँ पर हम बात करें Dimensity 820 की तो अगेन यहाँ पर आपको सबसे बेटर स्कोर देखने को मिलता है सिंगल कोर के लिए 650 और मल्टी कोर के अंदर 2632। तो यहाँ पर एंतुतु और geekbench दोनों में ही Dimensity 820 सबसे ज़्यादा स्कोर गेन करता है। तो दोस्तों अब बात करते हैं वीडियो के कंक्लूजन की। अगर आपने पूरे वीडियो को ध्यान से देखा तो यहाँ पर आपने देखा होगा कि Dimensity 810 6 नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी पर बना हुआ है, बाकी सभी 7 नैनोमीटर पर हैं। तो फैब्रिकेशन टेक्नोलॉजी के हिसाब से यहाँ पर Dimensity 810 एक बेस्ट प्रोसेसर है। सीपीयू की हम बात करें तो यहाँ पर आपको Dimensity 820 सबसे ज़्यादा पावरफुल प्रोसेसर देखने को मिलता है। और जीपीयू की बात करें तो जीपीयू में भी Dimensity 820 सबसे ज़्यादा पावरफुल प्रोसेसर है। यानी कि दोस्तों यहाँ पर अगर आप गेमिंग के पर्पज से स्मार्टफोन लेना चाहते हैं तो सबसे पहले प्रायोरिटी पर रखिएगा Dimensity 820 को। इसके बाद दूसरे नंबर पर आता है Dimensity 800 और दोस्तों Dimensity 810 और 800U ऑलमोस्ट सेम कॉन्फ़िगरेशन के साथ में आते हैं। यहाँ पर सेम कोर्स है, सेम क्लॉक स्पीड है, तो यहाँ पर परफॉर्मेंस आपको सेम देखने को मिलने वाली है। तो नंबर वन पे है Dimensity 820, नंबर टू पे 800 और 810 और 800U तीसरे नंबर पर रहेंगे। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर हम एंतुतु और geekbench स्कोर को भी देखें तो Dimensity 820 का एंतुतु स्कोर निकल करके आता है तीन लाख अट्ठानवे हजार के आसपास और 800 का निकल करके आता है तीन लाख इकतालीस हजार के आसपास और 800U का निकल करके आता है तीन लाख अठारह हजार के आसपास। तो स्कोर्स के हिसाब से भी 820 एक बेटर प्रोसेसर है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको केवल और केवल गेमिंग के लिए स्मार्टफोन लेना है तो आप 820 की तरफ जाएंगे। और दोस्तों अगर आप गेमिंग का ज़्यादा शौक नहीं रखते हैं, आपको नॉर्मल यूजेस के लिए स्मार्टफोन लेना चाहते हैं तो यहाँ पर Dimensity 810 सबसे बेस्ट प्रोसेसर रहेगा, क्योंकि ये 6 नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी पर है और सबसे लेटेस्ट प्रोसेसर है।
तो दोस्तों उम्मीद है यहाँ पर आपको सब कुछ क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड के साथ में, और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।